नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपनी YouTube चैनल BDP Investment में आज के सुडियो में बात करने वाले दोस्तों ऐसे धमाखेदार स्टॉक जिसके बारे में बात करते हुए दोस्तों जो साता है दोस्तों पैसा बनता है और हर टाइम हम सही साबित होने की फिलिंग आती है दोस्तो सही साबित होने से पहले दोस्तों पैसा अपने पोटफोलियो में आता है अपने बैंक अकाउंट में आता है वही सबसे बड़ा अच्छा फिलिंग होता है दोस्तों और अब वह इस लेवल के उपर आ गया है HFCL जहां पर दोस्तों अगर यह लेवल टूटेगा तो और ते बड़ा दोस्तों ब्रेक्ट्रू आने वाला है तो कौन से लेवल इंपोर्टेंट उसके उपर भी बात करेंगे दोस्तों IOL Chemical का दोस्तों प्रिवेस वीडियो में ने बनाया था और वहां पे दोस्तों लंबी चौड़ी गिरावट के बाद अब दोस्तों एक ऐसा मौका मि इनवेस्टर्स के दोस्तों जिसका एनेची का कोड है एच चैपसी है आज के दिन में दोस्तों तेजी आई हुई है और पांस दिन के अंदर दोस्तों बात करें तो 26.25% का दोस्तों मुमेंट आया है यहाँ आप अब ग्राप देखो दोस्तों बहुत ही इनव है बहुत ही जबरजस तेजी बनी हुए है दोस्तों और एक मंत के अंदर 20% का तेजी आई है और 6 मंत के अंदर दोस्तों स्टों में 78.77% की आई है तेजी दोस्तों एक साल के अंदर आई है 314.67 और पांस साल के अंदर दोस्तों आई है 626% की दोस्तों और अगर देखा जाए तो बहु अगर देखो 78.70% है पर दोस्तों यहाँ पर देखे प्रिविएसली हाई बना है 88 का उसके बाद काफी स्टॉक नीचे गया था और बहुत सारे लोगों के बहुत सारे क्वेस्टन थे सबको मैंने एकी चीज़ बोली थी होल्ड करना है क्यों होल्ड करना था और हमारा लेवल दोस्तों कहां पे था तोस्तों हमारा लेवल जब मने फर्स्ट टाइम इस्टॉक को डेकमेड गिया था मेरी चैनल में तब दुस्तों वेकली चाट के ऊपर जो ब्रेकाउट बना था जबर जस्ट ब्रेकाउट अटाया था और तब मैंने आपको बाइकर ने का सुझाओ द लेवल डिसकस कीए दे और वहां पर रिट्रेस्मेंट लेवल के बाद आगे चला गया स्टॉक हमें बहतरी मुमेंट मिल चुकी है दोस्तों स्टॉक में अब ब्रेक आउट के पर बात करें उससे पहले दोस्तों थोड़े जो न्यूज रिया उसको समझने की कोसिस करते हैं द दोस्तों उनका जो प्राइजिंग इन्हों ने रखा है वो 72 के आसपास रखा हुआ है तो एक दमदार जो है वो बाड के इसाफ से आया है और अभी का प्राइज चल रहा है तो कोई बड़ी दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों और दो दिग्ज इंडर्स्ट्रेलिस जो है व और ओटिकल फाइबरiden केबल और दोस्तों आप्टिकल फायबर की कंपनिया आने वाले टाइम में अच्छा ही करने वाली है दोस्तों डेटा का जमाना है तो उसमें कोई बेमत नहीं है दोस्तों और यहां प देख सकते कि अभाईए का भी जो बाईंग है वह बहुत जादा बढ़ चुका है दोस्तों पिछले काफी quarter से FII काफी बुली से इस टॉक में दोस्तों तो एक काफी अच्छी बात है दोस्तों और प्रमोटर ने भी बीच में अपना holding बढ़ाया था फिर थोड़ा सा कम किया बढ़ दोस्तों FII की जो पॉजिटिवनेस दीख रही है यहां पर वह काफी तारीफ है काबिल है और दोस्तों पब्लिक होल्डिंग में भी दोस्तों थोड़ी सी हलके सी गिरावट आए क्योंकि वह सारा से FII ने लिया हुआ है दोस्तों अब दोस्तों डिलेवरी के ऊपर नजर डाल के फिर चार्ट के ऊपर ब्रेक आ आउट के लेवल की करते तो delivery दोस्तो 25.2% हुए 8 December को 7 December को 30.8% है दोस्तो यह क्यों कम हुए उसके उपर भी हम बात करेंगे चार्ट के उपर दोस्तो 6 December को 41.6% पिछले विक जब यह बूम हुआ उससे पहले आप देखिए दोस्तो delivery काफी बड़े हुई थी even 30 November को 74% से भी ज्यादा delivery हुई थी दोस् स्टॉक में अब आ चुके हम चार्ट के उपर दोस्तों यहां पर आपको वही सब सारे लेवल दीख रहे हैं जो हमने प्रिवेस चार्ट में जो हमारे प्यूट और यूटूब के वीडियो थे वहां पर आपने देखिए और 38.2 का retracement खतम करके श्टॉक उपर चला गया है कि यहां परदेखियें कि यहां पर देखिए दस्तों जब यह के ऐड़ बना था दोस्तों तब वाल्यूम जो था उतना ही वालिवम अभी तक वह á historians और वहां तक आ चुका है यहानि कि दूस्तों अब हमारा breakout लेवल 95.70 है अगर हम टॉप की बात करते हैं दोस्तों टॉप की बात करते हैं तो क्लोजिंग लेवल की बात करते हैं तो हमारा जो प्लोजिंग हुआ था 9 जूलै 2 होजा इसको विकली चाथ के ऊपर वह था 88.95 वह अभी दोस्तो चार्ट चल रहा है तो वहां तो उपर ही चल रहा है आई स्टॉक तो धायनिकी दूस्तों जो जरूरत है वह सायद हमें यहां पर मिल जाएगा यह विक में यह निक्सिक में आगर वल्यूम में जाता है तो स्टॉक में जबरजस्त आजाएगा तेजी और डेली चाट के उपर अगर हम समझने की कोशिज करते हैं दोस्तों डेली चाट के उपर दोस्तों कंटीनियस दोस्तों पॉजिटिव केंडली बना रहा है स्टॉक बहुत ही बढ़िया एक दिन थोड़ा सा नर्वस हुआ था अब दुसरे दिन और तीजी आई वॉल्यूम बढ़ा औ स्टॉक टो लपकलो दोस्तों लपकलो और बढ़िया शॉट टम और मिटें टमिंग यह लिए सकता है अगर आपने लिया नहीं है और आप लंबी दौदी के इन्वेस्टर है आपको स्टॉट टम में नहीं घेलना है तो दोस्तों वेट कीजिए आप ब्रेकाउट के आसपस बाई करके रख सकते हैं और 100 के ऊपर चला जा है तो फिर 3 डिजिट का जो लेवल हो दोस्तों साइकोलोजिकल लेवल होता है वो एक बार जाने के बाद वो स्टॉक जल्दी तूपता नहीं है तो इक benefit आपको मिल सकता है वहां पे भी दोस्तों बट अगर आपको दोस्तों कि रड़ी रही है दोस्तों हमने SEC में देखा दोस्तों IFCI में देखा कि जिसे breakout आते हैं नए हाई जबर जस्त बनते हैं सौट्टम में जबर जस्त देजी है हमारे पिछले वीडियो देखके आप चेक कर सकते हैं दोस्तों और वोल्यूम हमें मिल रहा है दोस्तों यहां पे और आप देखो कि जब प्रिवियस्ली जब स्टॉक बढ़ा था था वॉल्यूम के साथ बढ़ा था दोस्तों और इन्वेस्ट निकले नहीं थे तो यहां पर भी दोस्तों चांसे से कि जो डरे सहिमें हुए लोग थे वो यहां पर साथ निकल गए होंगे अपने पॉफिट के उपर जो मैंने समझाए आपको हर बार की तरह कि दोस्तों बड़ा पॉजिटीव केंडल होना चाहिए ग्रिन केंडल और वोल्यूम पिछले तीन चार केंडल से अच्छे होने चाहिए दोस्तों अगर वो आ जाता है हमारे फेवर में तो दोस्तों लपक लो बहुत ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धनियवाद और यह दोस्तों यह वीडियो एज मैंने एज्जुकेशनों परपर्स के लिए बनाए आपके फाइनाशल एडवाजर की सला लेके ही आप इसमें ट्रेडिया इंग्वेश कीजिए धनियवाद दोस्तों